नमस्कार मैं हूँ काजल रसोगी और आप देख रहे हैं WNN 360 सडक से संसत तक कहते हैं कुदरत के करिश में अजीबों गरीब होते हैं पर किस पर क्या करम कब कर दें कुछ नहीं पता जी हाँ एक ऐसा मामला उत्तर प्रदेश के जन्पत कानफो डगर की थाना चकेरी अंतरगत रामा देवी के सनिकवास से सामने आया जहां सिलाई करने वाले मुहम्मद अब्बास के घर में एक ऐसा बकरा है जिसके शरीर पर अल्ला लिखा पाया गया जी हाँ आपको बता दू अब्बास का कहना है कि उनका ये बकरा लगभग तेरा महीने का है पहले उन्हें इस बारे में जानकारी नहीं थी कि उनके बकरे के शरीर पर प्रकति का ऐसा चमतकार है हमारे समभदाता के साथ देखें ये खास रिपोर्ट मौलाने जी आपको पर्चे बता दीजे अबना मेरा नाम इहुमत कली मैं मौलाने जी ये जो एक बकरे में यहाँ अल्ला पाया गया है लिखा हुआ है इसमें क्या कहींगे आप ये लफ़ अल्ला ये उर्दू सब्सका लफ़ है और ये खुले अफ़ाद में ये लिखा हुआ हुआ है इस बकरे में अल्ला और अल्ला समझे की जिसके हम कुझा करते हैं जिसके हम इबादत करते हैं और वो अल्ला की साथ वड़ी ही मुकद्दस और उसके उसके जाथ और उसके सफात अल्ला वो है जो कमाम सफात कमालिया का मालिक हो और ये बहुत ही बरकत वाली चीज है ये लख जो लिखा हुआ है बहुत सहरो बरकत वाली जात है क्या नाम है अफ गड़ा है मेरा नाम मुहमदअबаж ह। क्या मामला है मुछम्मट जी ? मामला ये है कि ये मेरा बक्रा यह बक्रा करीब छे महीने तक जो हैं भीक उप फिलाते फिलाते रहें जब तक कि मुझे कुछ पता नहीं तुम्हे इस ही अचानक ये मेरे पाँ बैठा हुआ था बक्रा तो मैंने इसमें गौर किया, मुझे लगा कि इसमें अल्ला लिखा हुआ, फिर इसको मैंने कई बार देखा, देखने के बाद फिर मैंने कई लोगों से जोए दर्याप्त किया, कि भई ये देखिये, इसमें मुझे लग रहा है कि इसमें अल्ला लिखा हुआ, तो इसमें जो ह कि लोगों ने करा लिखो झाओं ट्रफिक लिखा वहां इसको सम्थिंग सम्थिंग में 13 मजिने से पाल रहा हूँ प्राइब जैसे यह जो आपने बगरा फाला हुआ है इसको किस तरीके से पाला और क्या इसमें में भोजन इसका खाने खाने भीन का करते हैं तर फिर वेखिए टक तक तो मैंने बिनकों नार्माल तरीके से पाला देसे चल रहा था हूंशन्य रहा था । जब आप जब इसको नहीं है लगए थे खाली झाली रहे रहा है लगए जब सुछा जाना जब साफ़ी। झाल